नमस्कार साथियों, welcome to Apni University। दोस्तों, भूगोल का पेपर है आपका और काफ़ी जो साथी हैं, काफ़ी जो विद्यार्थी हैं, उनकी एक विशेष डिमांड आ रही थी कि सर जो अपना पेपर है उसके बारे में हमें बता दीजिए कौन-कौन से टॉपिक जो है पढ़ने हैं या कौन-कौन से टॉपिक अति महत्वपूर्ण हैं। बहुत सारे आपके मैसेज आए कि सर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें बता दीजिए ताकि हम उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर सकें। ठीक है, उसके बारे में हम आज प्रश्न पत्र टू की बात करेंगे। और इस पेपर को लेकर विद्यार्थियों में थोड़ा सा एक थोड़ी सी चिंता रहती है। हालांकि मैं ये मानता हूँ पेपर वन से ये पेपर टू आसान है, इसलिए आसान है, एक ट्रांसपोर्ट को, एक छोटे मोटे एक दो टॉपिक को छोड़कर जो है ये आसान यूनिट है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस यूनिट में अगर आप मेहनत करते हैं अच्छे से, क्योंकि अगर टॉपिक को मतलब अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, कुछ फैक्चुअल चीज़ें याद हो जाती है, तो यहाँ पर पेपर वन से ज़्यादा मार्क्स आपके लाए जा सकते हैं। क्योंकि पेपर जो वन है उसमें कार्टोग्राफी हो गया, उसमें जियो स्पेशल टेक्निक्स हो गया, ठीक है, रिमोट सेंसिंग वगैरह, उसमें जो है विद्यार्थी पढ़ने के बावजूद भी, ठीक है, पढ़ने के बावजूद भी थोड़ा उसको कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता है, ये समस्या रहती है। दूसरा जैसे स्टैटि ये स्टैटिक्स है, ठीक है, स्टैटिक्स में काफ़ी विद्यार्थियों के दिक्कत रहती है, पढ़ लेते हैं, पढ़ने के बावजूद भी जो है कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता और पढ़ने के बावजूद भी कुछ क्वेश्चन है वो निकल भी जाते हैं, ठीक है, और ये वास्तविकता भी है और इसको एक्सेप्ट भी करना चाहिए, राइट। तो दूसरी बात यहाँ पर यह है, मेरा ये मानना है कि आपका जो प्रश्न है कि सर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दीजिए, उस पर फोकस करें, तो मेरा ये मानना दोस्तों, क्योंकि क्योंकि जो पेपर बनाने वाला है, एग्जामिनर है, उसके पास स्कोप खूब है। कितने क्वेश्चन हैं पेपर टू से, डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। और यूनिट कितनी है अपने पास पेपर सेकंड में, नौ यूनिट है, ठीक है, यूनिट नौ है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे दस यूनिट हो जाएगी, इसमें पेपर सेकंड में दस यूनिट है, ठीक है। तो दस यूनिट में अगर हम ऐसे डिवाइड करें तो हर यूनिट से पंद्रह क्वेश्चन बनने चाहिए। तो पंद्रह क्वेश्चन को अगर हम यूनिट पे जाएं, जैसे मान लीजिए फर्स्ट यूनिट है, तो वहाँ से अगर पंद्रह क्वेश्चन बनते हैं तो मुझे लगता है कि जो एग्जामिनर है वो हर टॉपिक को टच करेगा, ठीक है, हर टॉपिक से वहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है। तो ये जो डेढ़ सौ परसेंट है ये बहुत अधिक स्कोप दे देता है किसको, एग्जामिनर को, जहाँ से वो क्वेश्चन पूछ सकता है। इसलिए मेरा ये मानना है कि सारे टॉपिक आपके, मतलब आपका ये संकल्प होना चाहिए कि मेरे से कोई भी प्रश्न छूटे नहीं, सारे टॉपिक Geography के मैं पेपर टू के कवर करूं या पेपर वन के कवर करूं, कोशिश ये होनी चाहिए। अब लास्ट में कुछ चीज़ें ऐसी है जहां पे आपको लगता है कि पढ़ने के बावजूद भी वहां से कुछ क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। देखो, आपको कैटेगरी डिवाइड करनी पड़ेगी और ये आपका स्वयं विवेक, विवेक से आपको कैटेगराइजेशन करना पड़ेगा। पेपर टू की मान लो कोई भी यूनिट है, ठीक है, पेपर टू की यूनिट को आप टॉपिक वाइज रफ पेज में या एक शानदार अलग पेज में लिख लीजिए कि जैसे मान लीजिए कोई भी यूनिट है, एक्स वाई जेड कोई भी यूनिट है, फर्स्ट है या सेकंड है, एक्स वाई जेड कोई भी यूनिट है, ठीक है, ये बहुत शानदार आपके लिए कारगर रणनीति होगी, उसका बेनिफिट बहुत होगा। कैसे होगा देखिए, सबसे पहले आपने क्या कर दिया, यूनिट को दो भागों में डिवाइड कर दिया, एक ही यूनिट है, ठीक है। इसके टॉपिक लिख दिए, इधर आप जो है टॉपिक लिख लीजिए, ऐसे टॉपिक जहां से आपको लगता है, ऐसे टॉपिक यहां पर लिख लीजिए जहां से आपको लगता है, इसको पार्ट वन दे दीजिए। ये पार्ट वन है इस यूनिट का, ये पार्ट टू है, एक ही यूनिट। जैसे मान लीजिए सेटलमेंट Geography है, ठीक है, या जो है इंडस्ट्रियल Geography है या ट्रांसपोर्ट Geography है, कोई भी है, इसको हमने दो भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है, पार्ट वन एंड पार्ट टू। तो यूनिट फर्स्ट में आपको क्या करना है, यूनिट फर्स्ट में आपको डाल देना है यहाँ पर कि वो टॉपिक, मतलब यूनिट फर्स्ट जो भी एक्स वाई जेड यूनिट है, वो टॉपिक जहां से अगर कैसे भी क्वेश्चन आते हैं, आपको इतना कॉन्फिडेंस है कि यहां से मेरा कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है, उसको इस यूनिट में डाल दीजिए, ठीक है। इसका कुछ आधा पार्ट, ठीक है, एक यूनिट में बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं आपके अच्छे कवर होते हैं, अच्छे तैयार होते हैं, घुमा फिरा के कैसा भी क्वेश्चन देंगे तो आप उसको क्या कर दोगे, राइट कर दोगे। वहीं यूनिट सेकंड है, मतलब इस यूनिट के अंदर ही जो सेकंड पार्ट है उसमें वो टॉपिक लिख दीजिए जहां से आपको लगता है कि यार अच्छे से पढ़ लिया है, फिर भी थोड़ा सा लग रहा है कि घुमा फिरा के कहीं से क्वेश्चन दिया है, तो यहाँ से क्वेश्चन गलत होने की संभावना है, ये कैटेगराइजेशन करना है। इसका जो है इतना लंबा चौड़ा जो सिलेबस है ना उसका सरलीकरण हो जाएगा। इसका बेनिफिट ये होगा कि इनको बार बार रिवाइज करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, इनको बार बार रिवाइज करने की आवश्यकता नहीं है, इनको पुस्तक से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, नोट से आपको लगेगा फटाफट कवर हो जाएगा और कॉन्फिडेंस भी है। लेकिन इन पे आपको क्या करना है, थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना है, ठीक है, इन इन पर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना है ताकि एफिशिएंसी अच्छी हो और उसमें जो थोड़ा कॉन्फिडेंस लग रहा है कि कम है तो वो कॉन्फिडेंस भी आ जाए, राइट। ये दो कैटेगराइजेशन आप कर लेना, चाहे किसी भी सब्जेक्ट के विद्यार्थी हो, ये बहुत ज़रूरी है, इतना लंबा चौड़ा सिलेबस है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि यूनिट वाइज कौन कौन से टॉपिक पर थोड़ा सा फोकस ज़्यादा करना है, उस पर बात करेंगे। बाकी छोड़ना कुछ नहीं है, सब पे फोकस करना है, राइट। कुछ टॉपिक मैं बता रहा हूँ जहाँ से लगता है कि जो सेकंड कैटेगरी में आपके आते हैं, आपको दे, आपको देखते ही पता चल जाएगा कि इसको सेकंड कैटेगरी में रखना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा संभावना गलत होने की है या कंटेंट नहीं मिलता है, या फिर जो है कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है, कुछ ना कुछ समझ में नहीं आती चीज़ें, कुछ रटना पड़ता है, ठीक है, वो चीज़ें थोड़ी सी इसमें हम रख सकते हैं। बढ़े आगे। और आपके लिए जो न्यूज़ है, मतलब न्यूज़ ये है कि Geography का एक्सक्लूसिव बैच चल रहा है, जो नए विद्यार्थी हैं अब जुड़ सकते हैं, जुड़ रहे हैं, लाइव क्लासेस चल रही है, कुछ रिवीजन क्लासेस भी होगी और बाकी सारी चीज़ें इसमें आपको ऐप पर मिल जाएगी। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण जो है, इसमें विद्यार्थी पिछले दो दिन से, लास्ट में मैंने वीडियो बनाया था, उसके बाद में बहुत सारी क्यूरीज आई थी कि सर अभ्यास जो टेस्ट सीरीज 2.0 है, जो ऑफलाइन है, तो उसका क्या सीन है। तो ऑफलाइन जो है इसके बारे में आपको कोई भी जानकारी चाहिए, ऑफलाइन हमने तीन सेंटर पे स्टार्ट किया है, जयपुर, जोधपुर और अपने सीकर, तीन जगह स्टार्ट किया है, ठीक है। जयपुर में वीटी रोड मानसरोवर जो सिटी पार्क बनाया नया, सबसे बड़ा पार्क है जयपुर का, उसके जस्ट सामने अपना ऑफिस है, ठीक है, वहाँ पर होगा। और जोधपुर में जो है ज्ञान विहार क्लासेस पावटा होगा और सीकर में विश्वास कोचिंग इंस्टीट्यूट है हॉस्पिटल के पास में, जो सेखा ये एसके हॉस्पिटल है उसके पास में होगा, ठीक है। बाकी 21 टेस्ट होंगे, 21 जनवरी से इस संडे से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस पूरी टेस्ट सीरीज का जो शेड्यूल है, ठीक है, इस पूरी टेस्ट सीरीज का शेड्यूल आपको कहाँ जाना है, geography with Suraj sir. Telegram पे जाके ये सर्च करना है, ज्योग्राफी विद Suraj Sir. इस पे सारी डिटेल टेस्ट सीरीज से रिगार्डिंग सारी आपको सूचना वहाँ पर मिलती रहेगी, ठीक है। अदर कोई जानकारी चाहिए, बैंकिंग नेम वगैरह सारा यहाँ पे मोबाइल नंबर दे रखे हैं, इस पे कॉल भी कर सकते हैं और इस नंबर पे आप फ़ोन पे करके इसका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, ठीक है। रजिस्ट्रेशन की जो डेट है 21 जनवरी से पेपर स्टार्ट हो रहा है, तो लास्ट जो है आपको उन्नीस जनवरी तक, ठीक है, 19 जनवरी तक आपको रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें आपके सामने हैं, मैंने वीडियो बनाया वो जाके आप देख लेना फटाफट। आगे बढ़ते हैं, जो NET के विद्यार्थी हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, अपना गुरुकुल बैच स्टार्ट हो चुका है, इंडियन ज्योग्राफी अभी चल रही है। आप इसमें जो अपना जेआरएफ का टारगेट है, अधिक जानकारी के लिए आप ऐप पर जाकर देख सकते हैं, राइट। और जो फर्स्ट ग्रेड के है, फर्स्ट ग्रेड के काफ़ी अब कॉल्स आ रहे हैं, पेपर जो है थर्ड होने के बाद जिनका पेपर थोड़ा सा डाउन रहा है वो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, तो अपना ज्योग्राफी का एवरेस्ट बैच स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ऐप से ही सारा ज्वाइन होगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। इकोनॉमिक ज्योग्राफी जो है यहाँ पर, इससे शुरुआत करते हैं। देखो इकोनॉमिक ज्योग्राफी को अगर देखें तो ये जो इकोनॉमिक ज्योग्राफी के कुछ टॉपिक हैं, कुछ फैक्चुअल डाटा रटने वाले हैं, बाकी सारा ये जो है आधा जो है कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है। थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग, थोड़ी सी आपकी एक समझ विकसित हो जाती है इस विषय पर, तो आपको इसमें कम कंटेंट में अधिक मार्क्स आप ला सकते हैं। जैसे स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, क्षेत्रीय संगठन, इसमें स्थानिक संगठन, इसमें विद्यार्थियों की बहुत अधिक दिक्कत होती है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है इसका जो है कंटेंट आपको कोई सी भी किताब आप देखोगे, चार पांच किताबें मैंने भी देखी है, अच्छा कंटेंट नहीं मिलता है, ठीक है, कि इसके बारे में पूरा एकदम टू द लाइन हो। ये टॉपिक ही ऐसा है कि अंडरस्टैंडिंग करने वाला है, स्थानिक संगठन एक अर्थव्यवस्था का क्या होता है उसको आपको अंडरस्टैंडिंग करना है, ठीक है। और अंडरस्टैंडिंग वाला ही क्वेश्चन आता है हर बार, इससे दो क्वेश्चन आते हैं कम से कम, हर बार दो क्वेश्चन आते हैं कम से कम, तो अच्छे से इसको देखना है। बाकी रिसोर्सेज में देखो ये पूरा फैक्चुअल डाटा है, ठीक है। ये डाटा मैं आपको अपडेट डाटा दे दूंगा, अभी नहीं दे पाऊंगा, अप्रैल में आपको दे दूंगा, ठीक है। तो फैक्चुअल मोटा मोटा जो रिसोर्सेज के एरियाज कौन से हैं, रिसोर्सेज की साइट कौन सी है, वो याद कर सकते हैं कि कोयला उत्पादन कहाँ होता है, सोना, तांबा, लोहा जो भी है कहाँ कहाँ होता है वो आप याद कर सकते हैं। फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन है वो जो है डाटा मैं आपको लास्ट में दे दूंगा, ठीक है। फॉरेस्ट वगैरह जो भी इसके डाटा है वो मिल जाएंगे। एक टॉपिक जो है वर्ल्ड एनर्जी क्राइसिस, इस टॉपिक में जो है कंटेंट नहीं मिलता है, थोड़ी समस्या रहती है। तो ये जो टॉपिक है जितना मुझे कंटेंट मिला, ठीक है, दो तीन किताबों से वो मैंने नोट्स में डाल दिया है। बाकी आपको अगर थोड़ी सी मेहनत करनी है, हालांकि मैंने NET पर भी सर्च किया तो बहुत ज़्यादा इसका कंटेंट नहीं मिलता है, लेकिन जितना अवेलेबल है, पाँच छः क्राइसिस आए थे वर्ल्ड एनर्जी क्राइसिस, उसके कारण और उसका डेट क्या है वो डाल दिया है, ठीक है, कौन सा एरिया प्रभावित हुआ वो नोट्स में डाल दिया है। तो ये टॉपिक इस पर आप फोकस कर सकते हैं क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जिसका दायरा बड़ा है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
और अगला जो टॉपिक है ये कॉन्सेप्ट वाला है, ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण और उसकी जो विश्व की अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव है, ठीक है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट वाला है, तो मोटा मोटा एक कॉन्सेप्ट आप पढ़ लेना, कॉन्सेप्ट से ही आएगा, इसमें फैक्ट कुछ नहीं आएगा, ठीक है, फैक्ट नहीं आएगा, इस पर थोड़ा सा आप ध्यान दे सकते हैं। थोड़ा सा इनमें ये ऐसा टॉपिक है, पढ़ने के बाद आपको लगता है कि यार मैं मतलब पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, ऐसा लगता है कि यार इसमें और क्या पढ़ा जा सकता है, तो हमेशा लगेगा, चाहे ये फर्स्ट टॉपिक हो, चाहे ये ग्लोबल ये वैश्वीकरण वाला हो, जैसे वर्ल्ड एनर्जी क्राइसिस है या रिसोर्सेज है, तो उनमें लगने के बाद ठीक है ये कवर हो गया कि कोयला उत्पादन होता है इतनी इतनी जगह होता है, यहाँ यहाँ होता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड ये है, तो ये कवर हो गया, एक संतुष्टि मिल जाती है। लेकिन ऐसे टॉपिक में कुछ संतुष्टि नहीं मिलती है। Major regional trade blocs and integration, ठीक है, ये टॉपिक बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है, इसमें दायरा बहुत बड़ा है, फैक्चुअल चीज़ें भी है, अधिकांशतः फैक्चुअली चीज़ें हैं इसमें कि सारे सारे कौन कौन से संगठन हैं, मैंने नोट्स में शानदार डाल दिए हैं। अब इसमें कुछ अपडेट होगा तो वो आपको मैं अप्रैल में जो सारा अपडेट इसमें दूंगा वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुछ डाटा मुझे और मिलेंगे वर्ल्ड इंटीग्रेशन ब्लॉक्स के, कुछ ऐसे और संगठन नए बने हैं या उनकी कोई नई मीटिंग हुई है, ठीक है, जो करंट के रूप में पूछी जा सकती है, वो सारी मैं आपको दे दूंगा। तो, तो आपको भी इसके ऊपर थोड़ा सा काम करना है, ठीक है। करंट अफेयर वगैरह अगर आप पढ़ रहे हैं तो इसको थोड़ा सा देखना है कि अभी हाल ही में कोई इंडिया किसी संगठन में शामिल हुआ है या इंडिया में कोई जो है कोई ऐसी महत्वपूर्ण मीट हुई है, ठीक है, तो ऐसी मीट का आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे जी ट्वेंटी का आपने जो है हमने जो है मेज़बानी की थी, तो उसके रिगार्डिंग भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके ऊपर हम आपको मैं करंट अफेयर जो होगा वो दे दूंगा, ठीक है। तो ये इकोनॉमिक Geography है। बाकी जो प्राइमरी सेकेंडरी जो है क्लासिफिकेशन इकोनॉमी का और वो सारी चीज़ें हैं वो कॉमन है और आपने एनसीईआरटी से कवर करने से भी हो जाता है और आप सब लोग पढ़ते ही हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है एग्रीकल्चर Geography. एग्रीकल्चर Geography में काफ़ी विद्यार्थियों की थोड़ी समस्या रहती है, बीच बीच में छोटी छोटी वो कॉन्सेप्ट है उनमें समस्या रहती है। अगर हम पेपर देखें 2016 में 20 परसेंट आए थे एग्रीकल्चर Geography से, 2016 में 20 परसेंट आए थे, 2021 में 15 परसेंट आए थे। इतना बड़ा योगदान है इसका, ठीक है, बड़ा योगदान है। और यहाँ पर अगर हम बात करें एग्रीकल्चर टाइपोलॉजी कि कृषि की प्रकार ही की क्या है, ठीक है, कृषि के प्रकार अलग हैं, थोड़ी प्रकार ही की अलग है। तो यहाँ पर कोस्त्रोविकी ने जो है एग्रीकल्चर टाइपोलॉजी के ऊपर काम किया है, उसके एक दो सूत्र हैं, उनकी एक दो चीज़ें हैं, नोट्स में डाली है, अच्छे से देख लेना। और अच्छे से देखना चाहते हैं अलका गौतम किताब आती है, उसमें कृषि भूगोल में आप देख लेना, ठीक है। अब जो प्रोडक्टिविटी है एग्रीकल्चर की जो है कृषि उत्पादकता क्या है, इसके रिगार्डिंग बहुत सारे लोगों ने अलग अलग मेथड दिए हैं, तो ये टॉपिक बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। और ये भी क्या है, पढ़ने के बावजूद भी क्या है मिक्स हो जाता है, ठीक है। एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी पढ़ने के बावजूद भी मिक्स हो जाती है, तो इसको अच्छे से आप करिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा फोकस करिएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट। और ये वो टॉपिक है जहां से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, राइट। तो इसमें छोटे छोटे जैसे क्रॉपिंग पैटर्न हो गया, सस्य प्रतिरूप हो गया, तो छोटी छोटी ये शब्दावलियां, सस्य प्रतिरूप किसे कहते हैं, सस्य प्रतिरूप अच्छा कहाँ पाया जाता है, क्या क्या एग्जाम्पल है इंडिया को देखकर, तो आप वो साथ में देख सकते हैं। क्रॉप कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, ठीक है, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन क्या होता है, क्रॉप इंटेंसिटी क्या होती है, कहाँ ज़्यादा होती है, इसका सूत्र क्या है, ठीक है, ये मापने के सूत्र क्या है, तो छोटे छोटे, और कौन सा भूगोलवेत्ता कृषि भूगोलवेत्ता उससे जुड़ा हुआ है, किसी ने क्या सिद्धांत दिया है, तो इन चीज़ों पर आपको फोकस करना है। ये हंड्रेड परसेंट महत्वपूर्ण है, बहुत अधिक महत्वपूर्ण है।
वोन थुनेन का मॉडल है, फर्स्ट ग्रेड में शानदार पूछा जाता है और आप सबने अच्छे से हर तरीके से तैयार कर लिया होगा। तो वोन थुनेन से कम से कम जो है पचास प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। एक बार अगर कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर है, चाहे पचास प्रकार के बनो चाहे सौ प्रकार के बनो, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। हंड्रेड परसेंट तीन से मतलब दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इस एक मॉडल से पूछे जाएंगे। तो अच्छे से आपको इसको तैयार करना है, बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा जो छोटी छोटी और कृषि की प्रादेशिकरण सीमांकन की विधियाँ वगैरह है वो अच्छे से आप देख सकते हैं, एक बार देखने की आवश्यकता है, बाकी ज़्यादा देखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये कुछ टॉपिक है, इसके ऊपर आपको फोकस करना है एग्रीकल्चर Geography में, ठीक है। और एग्रीकल्चर Geography में मुझे ऐसा लगता है कि कुछ छोटे छोटे कॉन्सेप्ट अच्छे से आप तैयार कर लेते हैं तो एक्यूरेसी बहुत शानदार ला सकते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी एक्यूरेसी ला सकते हैं जो क्वेश्चन आपके सामने आते हैं, ठीक है। अगला है इंडस्ट्रियल एंड ट्रांसपोर्ट Geography. अब इसमें दो चीज़ है, इंडस्ट्रियल का पार्ट जो है उसमें देखो, एक तो इंडस्ट्री को जो है लोकेशन को निर्धारित करने वाले कारक हैं, सामान्य है, आसानी से याद कर सकते हैं, उसमें कुछ नहीं है। इसमें केवल इंडस्ट्री में दिक्कत आती है, <clears throat> विश्व की इंडस्ट्री भी आप रट लेते हैं, याद कर लेते हैं, वर्ल्ड मैपिंग के साथ तैयार भी हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ आती है, इसके जो ये सिद्धांत है, ठीक है, इंडस्ट्रियल लोकेशन की थ्योरीज है, इसमें दिक्कत आती है। वेबर को आपने अच्छे से तैयार कर लेते हैं, कई बार वेबर में भी थोड़ा सा घुमा फिरा कर क्वेश्चन दे देते हैं तो हल्का सा कंफ्यूज हो जाते हैं। अच्छे से पढ़ने के बावजूद भी यहाँ संभावना है वेबर में गलत होने की। जनरली क्वेश्चन आता है आइसोडोपेन क्या है, त्रिकोण क्या है, ये वे, वो सारे आसानी से आप कर देते हैं। लेकिन कई बार जो है पदार्थ सूचकांक पूछ लेते हैं, पदार्थ का लोकेशन की स्थिति पूछ लेते हैं, कई बार चित्र बनाकर भी पूछ लेते हैं, वहाँ गड़बड़ हो जाती है। तो थोड़ा सा इसको प्रैक्टिकली और जो भी मतलब पॉसिबल हो इसको अच्छे से देखिएगा, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। और सोच लेना कि गलत नहीं होना चाहिए, कितना भी कैसा भी एग्जामिनर कितना कितना किस तरीके से दिमाग लगा सकता है, उतने दिमाग आप भी लगा लेना। इस, इसके साथ इतना ही महत्वपूर्ण है अगस्त लोस, ठीक है। अगर उसको लगता है कि यार वेबर से हर बार क्वेश्चन दे रहे हैं तो एक ही दे देते हैं, दूसरा नहीं देता है, तो वो अगस्त लोस पे फोकस करेगा, ठीक है। बाकी जो है अगस्त लोस और वेबर दोनों इंपॉर्टेंट है। स्मिथ, प्लांडर और ये हुवर, ठीक है, इनका बहुत लंबा चौड़ा इनका सिद्धांत नहीं है, छोटे छोटे हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट वो क्या कहना चाह रहा है, लोकेशन के बारे में वो क्या कहना चाह रहा है, उसका मूल थीम क्या है, एक फैक्ट क्या बन रहा है, बस इतना सा ध्यान में रख लेना, इससे काम चल जाएगा। इसमें डेप्थ में वो नहीं जाएगा, ठीक है। स्मिथ, हुवर और प्लांडर के थ्योरी में वो डेप्थ में नहीं जाएगा, तीनों का आसान ही है, अच्छे से आप कवर कर लेंगे तो शानदार हो जाएगा, मतलब गलत क्वेश्चन नहीं होगा। गलत होने की जो संभावना है, वेबर को दस बार पढ़ने के बावजूद भी गलत होने की संभावना है, इस पर फोकस करना है, ठीक है। अगर इंडस्ट्रियल Geography और ट्रांसपोर्ट के ऊपर हम बात करें, दो हज़ार सोलह में अट्ठाईस परसेंट आए थे, अट्ठाईस परसेंट आए थे, उस समय थोड़ा सा इसका सिस्टम ऊपर नीचे था। दो हज़ार इक्कीस में सत्रह परसेंट आए थे, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में ये सत्रह परसेंट आए थे। दो हज़ार इक्कीस में क्योंकि पेपर बैलेंस कर दिया था, दो हज़ार सोलह में बैलेंस नहीं था, ठीक है। और आगे industrial region of the world, ये तो आप आसानी से कर पाते हैं, क्वेश्चन इससे हंड्रेड परसेंट दो तीन क्वेश्चन पूछने जाने की संभावना है, आप कर लोगे। अब बात बचती है एक इंडस्ट्रियल हैजार्ड की। देखो इंडस्ट्रियल हैजार्ड जो है दो तीन चार घटनाक्रम है, उसकी जो है काला अवधि क्या है, छोटा मोटा मैं नोट्स में डाला है, बाकी इसका कुछ कंटेंट है नहीं, ठीक है। तो जो ऐसी इंडस्ट्रियल हैजार्ड हुई है जैसे भोपाल गैस त्रासदी वगैरह, इस टाइप की कुछ चीज़ें, उसका कारण क्या है, डेट क्या है, स्थान कहाँ है, बस ये ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ से कोई क्वेश्चन बनता नहीं है, ठीक है, और इसमें कंटेंट है भी नहीं, तो इसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है कि यार ये ज़्यादा पढ़ा नहीं है, ठीक है, कुछ रटा नहीं है। अब बात बचती है ये पूरा ट्रांसपोर्ट है। ट्रांसपोर्ट की जो किताब आती है वैष्णव साहब की, हिंदी ग्रंथ अकादमी की, उससे कवर कर लेना सफिशियंट है। और ट्रांसपोर्ट के मॉडल कौन से हैं, मॉडल किसने दिया, उसकी थीम क्या है, वहाँ से 100% शानदार क्वेश्चन बनेंगे। ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के बारे में बनेंगे, नेटवर्क का जो जाल है उसके रिगार्डिंग कुछ चित्र भी बनते हैं, तो वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। एक्सेसिबिलिटी क्या होती है, कनेक्टिविटी क्या होती है, कनेक्टिविटी के क्या क्या कारक है, कनेक्टिविटी और एक्सेसिबिलिटी को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, ठीक है, और ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट क्या है और ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट कैसे प्रभावित होती है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ट्रांसपोर्ट में छोड़ना कुछ नहीं है, थोड़ा सा टफ लगेगा कुछ चीज़ें, लेकिन इंटरलिंक करके पढ़ना है, थोड़ा समझते हुए कुछ चीज़ों को इंटरलिंक करते हुए समझना है, और कुछ चीज़ें समझ में नहीं आए तो भी अंडरस्टैंडिंग करना है कि यहाँ से क्वेश्चन घुमा फिरा के बनाएगा तो उसको अटेंड करने की अपनी कैपेसिटी आ जाए, बस इतना मतलब डेवलप कर लो अपने आप को, ठीक है। जब मैंने इसकी तैयारी की थी तो हमने, हमारे पास तो कोई किताब ही नहीं थी, केवल जो NET JRF अरिहंत वाली आती उससे दो तीन टॉपिक पढ़कर गए थे, लेकिन अंडरस्टैंडिंग इतनी कर ली थी, कुछ NET के क्वेश्चन निकाल के, कुछ वो जो है कंटेंट मिला था उससे निकाल के कि यहाँ से क्वेश्चन आए वो गलत नहीं हुए, ठीक है। इतना काम आपको करना है, लेकिन महत्वपूर्ण है, इसमें समस्या भी आती है, महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत अधिक महत्वपूर्ण, इंडस्ट्री से ज़्यादा ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट है रीजनल प्लानिंग। देखो रीजनल प्लानिंग इसमें भी थोड़ा सा आपकी दिक्कत रहती है, थोड़ी समस्या रहती है, ठीक है। रीजनल प्लानिंग के मैंने कोशिश की है अच्छे नोट्स आपको देने की, कुछ चीज़ें जो है आ, मैंने बाद वाले नोट्स में तो हल्का सा कुछ चीज़ें छोटी मोटी ऐड भी की है, और वो चीज़ें जो है आपको कुछ मुझे लगता है कि और ऐड करने की आवश्यकता है, वो मोस्टली आपको दे दी है। कोई एक दो लाइन में कोई एक आध एक पेज बनता है तो मैं टेलीग्राम पर शेयर करूँगा, ठीक है। तो टाइपोलॉजी ऑफ रीजन्स, ठीक है, प्रकार की क्या है, रीजन्स के प्रकार क्या है, उसके क्या कॉन्सेप्ट है, ठीक है, कॉन्सेप्ट ऑफ रीजन क्या है, प्रदेश की क्या संकल्पना है, वहाँ से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनता है। तो ये चीज़ें इसमें भी बहुत चीज़ें रटने वाली नहीं है, रीजनल प्लानिंग पूरी रटने वाली नहीं है, पूरी अंडरस्टैंडिंग करने वाली, पूरी समझने वाली है। जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक जो है चीज़ें अगर मान लो इधर उधर से भी देते हैं तो आप जो है उसको हैंडल नहीं कर पाएंगे, अगर इसको समझ लेंगे तो हैंडल कर पाएंगे अच्छे से। Conceptual and theoretical framework of the regional planning, ठीक है, रीजनल प्लानिंग का क्या कॉन्सेप्ट है, इसका थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क कौन से हैं, रीजनल प्लानिंग के कौन कौन सी चीज़ें हैं, सारे सारे कारक कौन से हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ से क्वेश्चन बनती है। रीजनल हायरार्की थोड़ा सा ये रटने वाला है कि जो है अनस्टेड का क्या है, विटलसी का रीजनल जो है रीजनल हायरार्की क्या है, मतलब प्रादेशिक पदानुक्रम क्या है, अनस्टेट का क्या है, विटलसी का क्या है, लिंटन का क्या है, एक दो लोगों का और है, तो वो क्रम आपको रटना है। तो सिंपल है, आसान है, थोड़ा सा एक दो बार देख लेंगे, हल्का हल्का अंतर है तो आराम से याद भी हो जाएगा, कुछ खास नहीं है। मेथड्स ऑफ रीजनल डेलिनिएशन, मतलब प्रदेश के सीमांकन की विधियां हैं, ठीक है, ये कौन कौन सी विधियां हैं, क्या कारक है, नोट्स में मैंने बहुत शानदार दिया है, अच्छे से आप देख लेना, ठीक है, ये इस पर फोकस करना है, क्वेश्चन अच्छा बनता है। थ्योरी ऑफ रीजनल डेवलपमेंट, ठीक है, प्रादेशिक विकास के कौन सी सिद्धांत है, इन सिद्धांत कौन सा सिद्धांत कब दिया है, उस सिद्धांत का मूल थीम क्या है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, इन सब में सबसे अधिक महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, ठीक है। और रीजनल इम्बैलेंस है तो प्रादेशिक जो विभिन्नता है यहाँ से भी शानदार क्वेश्चन बनता है, ठीक है। इसमें कुछ जो है कॉन्सेप्चुअल भी बनते हैं और कुछ फैक्चुअल भी बनते हैं, प्लस प्रादेशिक असमानता को मापने की विधियां कौन सी है, वहां से क्वेश्चन आया है, वापस भी आएगा, ठीक है। विधियां किसने दी है, उसकी विधि का मूल थीम क्या है, वो अच्छे से आपको देखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अपनी रीजनल प्लानिंग है, अच्छे से करिएगा इसको, बहुत महत्वपूर्ण है। पॉपुलेशन Geography में देखो 2016 में 12 प्रश्न आए थे, ठीक है, 2021 में ये 16 प्रश्न हो गए, तो पॉपुलेशन Geography के प्रश्न बढ़े हैं। इसमें देखो 2016 में केवल 7 प्रश्न आए थे, क्योंकि रीजनल प्लानिंग छोटी यूनिट है, बहुत बड़ी यूनिट नहीं है। 2016 में 7 आए थे, 2021 में 12 प्रश्न आए थे। इस बार भी जो है 12 प्रश्न के आसपास आएंगे ही आएंगे, राइट। चलिए, तो पॉपुलेशन Geography में दो तीन चीज़ें हैं। एक तो फैक्चुअल है कि pattern of world population, world population में सारा उसके डेंसिटी, उसके जो है लिंगानुपात, उसकी जनसंख्या वृद्धि दर, वृद्धि और सारी पॉपुलेशन के डाटा जो है वो इस एक टॉपिक में आ जाते हैं। तो इसमें जनसंख्या एवं नगरीकरण की जो बुक आती है उससे कवर कर लेना, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो अपडेट आएगा वो भी वो नहीं भी आई है, परीक्षा वाणी कहती है पतली सी किताब जनसंख्या एवं नगरीकरण, उससे जो डाटा होंगे वो मैं दे दूंगा आपको। माइग्रेशन, माइग्रेशन की थ्योरीज वगैरह है, डायरेक्टली लिखा हुआ नहीं है लेकिन माइग्रेशन की प्रोसेस वगैरह लिखी हुई है तो उसमें से आएंगे। तो टाइप ऑफ माइग्रेशन, इसके एग्जाम्पल्स क्या है और माइग्रेशन की थ्योरीज क्या है, वहां से शानदार क्वेश्चन बनते हैं, अच्छे से देखिएगा। बाद में बचती है पॉपुलेशन थ्योरीज। देखो बहुत आसान है, कुछ हार्ड नहीं है, शानदार क्वेश्चन बनता है माल्थस से। माल्थस का पूरा जो सिद्धांत है पूरा कॉन्सेप्चुअल है, एक बार ढंग से आप समझ लेंगे, पढ़ लेंगे, दोबारा देखने की भी आवश्यकता नहीं है, घुमा फिरा के वैसा ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। मार्क्सवाद से जो है कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आता है, जब तक इसको समझेंगे नहीं इसमें रटने वाला कुछ है नहीं। एक मार्क्स की थ्योरी जो है वो आपके माइंड में होनी चाहिए कि मार्क्स का एग्जैक्ट कॉन्सेप्ट क्या था, तब इसको आप राइट कर पाएंगे। कई बार क्वेश्चन दिखने में टफ होता है लेकिन वो आसान होता है, क्यों? क्योंकि वो कॉन्सेप्चुअल है, राइट। और सैडलर और रिकार्डो की थ्योरी है, सिंपल है, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है, अच्छे से आप देख लेना, याद कर सकते हैं, कुछ खास है नहीं, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक पूरे इसमें है जहां से 100% दो क्वेश्चन आने की संभावना रहती है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन मॉडल। इसमें एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से देखने हैं, ठीक है। तीन चार जो अपना ये अवस्थाएं हैं उन अवस्थाओं को देखना है, कौन सी अवस्था की क्या विशेषता किस देश पर लागू होती है, वहां से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना, तो इसको अच्छे से देखिएगा, बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। उसके बाद में सेटलमेंट Geography है। सेटलमेंट Geography में मैंने आपको इतने शानदार नोट्स दिए हैं कि मुझे खुद को विश्वास नहीं हो रहा कि इतने शानदार नोट्स दिए जा सकते हैं क्या, ठीक है। तो इसमें मैंने बहुत मेहनत की है, मेरा इंटरेस्टिंग एरिया भी है सेटलमेंट Geography, और 2016 में 23% आए थे, 2021 में 17% आए थे, ठीक है। दिखने में भी ये छोटी यूनिट है लेकिन उससे ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है, ठीक है। इसमें छोटे छोटे फैक्ट, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट बहुत अधिक छुपे हुए हैं, राइट। तो अर्बन इंटरनल मॉर्फोलॉजी के जो रूरल और अर्बन सेटलमेंट के ये सिद्धांत है इंटरनल मॉर्फोलॉजी के, वो आपको पढ़ने हैं। तीन सिद्धांत है, वो बहुनाभिक सिद्धांत, सेकेंडरी सिद्धांत, ठीक है, खंडीय सिद्धांत। ये सिद्धांतों को अच्छे से देखिएगा। इन सिद्धांतों की विशेषता क्या है, कौन सी पेटी में कौन सा लोगों का निवास होता है, कौन सा कार्य होता है, वहाँ से थोड़ा डेप्थ में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसका एग्जाम्पल क्या है वो अच्छे से देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। रूरल अर्बन फ्रिंज का जो कॉन्सेप्ट है, सिटी रीजन का कॉन्सेप्ट है, यहाँ से हंड्रेड परसेंट किसने दिया रूरल अर्बन फ्रिंज, कहाँ लागू होता है, कौन कौन सी स्टेप कैसे बनता है, विशेषता क्या होती है, ठीक है। अर्बन फ्रिंज की क्या विशेषता होती है, रूरल फ्रिंज की क्या विशेषता होती है, दोनों कहाँ मिलते हैं। प्राइमेट सिटी जहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, प्राइमेट सिटी से थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन भी आ सकता है, फैक्चुअल का मतलब है मैथमेटिकल क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। तो इसका एक छोटा सा सिद्धांत है, ठीक है। ये आर एस आर का भी एक छोटा सा जो सिद्धांत नहीं फॉर्मूला है, तो इन दोनों के फॉर्मूले को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। दोनों के फॉर्मूले को थोड़ा सा ध्यान में रखना है और यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद में जो है क्रिस्टोलर की थ्योरी, ठीक है, क्रिस्टोलर की थ्योरी, इनसे आप क्वेश्चन कर सकते हो। Rank size rule, primate city और ये city region, rural urban fringe, सन्नगर वगैरह जो कॉन्सेप्ट है, इससे आप क्वेश्चन कर सकते हो, गलत नहीं होंगे अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है और थोड़ा सा वो फॉर्मूला कैसे लागू होगा वहाँ से, ठीक है। अब दिक्कत आती है ये क्रिस्टोलर की थ्योरी, क्रिस्टोलर की थ्योरी से कई बार बहुत आसान क्वेश्चन पूछता है, पूछा जाता है तो आप सीधा टिक कर देते हो, कई बार इतना फंसा देता है कि वहाँ दिक्कत हो जाती है। तो जो फंसाने वाली चीज़ है वहीं पर हमें एक्स्ट्रा एफर्ट लगानी है, ठीक है। सीधा आ जाएगा कि मतलब क्रिस्टोलर की थ्योरी के अनुसार के बराबर थ्री का क्या महत्व है, के बराबर सेवन का क्या है, के बराबर फोर का क्या है, आसानी से कर लोगे। कब दिया गया क्या है, मोटा मोटा वो चीज़ें आप आसानी से कर लोगे। लेकिन कई बार जो घुमाकर लंबे चौड़े कथन वाले कारण दे देते हैं, कुछ चीज़ें फंसा देते हैं, अगर उस पर आप एक्स्ट्रा एफर्ट करेंगे, ये छोटे छोटे टॉपिक ऐसे हैं, सामान्य आएगा तो हर कोई कर लेगा, लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा कर देते हैं, थोड़ा सा डेप्थ में देते हैं तो वहाँ सब लोग फंस जाते हैं। अगर उस पर काम कर लिया तो आप जीत जाओगे, ठीक है। वही आपका एक्स्ट्रा एफर्ट है, वही आपको जो है अच्छे मार्क्स लोगों से आगे लेकर जाएगा, मतलब जो भीड़ है ना उससे आपको आगे लेकर जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ऐसे टॉपिक पर करना है, ठीक है। क्रिस्टलर के जो कौन कौन से ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं जहाँ से घुमा फिरा के, इसको अच्छे से किताब से भी पढ़िएगा, नोट्स में तो है ही, साथ में किताब से भी पढ़िएगा, ठीक है। अगस्त लोस की थ्योरी क्या है, ठीक है, इन दोनों से शानदार क्वेश्चन बनते हैं। कई बार लोस का सिद्धांत जो है कुछ किताब में अलग दे रखा है, वहीं आप पैरेलली दूसरी किताब पढ़ेंगे तो उसमें थोड़ा कॉन्सेप्ट अलग दे रखा है, तो थोड़ी सी ये समस्या होती है, ये सबके साथ में होती है, मेरे साथ में भी होती है। मैं जब मान लो बंसल की किताब पढ़ रहा हूँ तो उसमें थोड़ी चीज़ें अलग है, एक ही थ्योरी है लेकिन चीज़ें को प्रेजेंट करने का तरीका अलग है, तो हम वहाँ फंस जाते हैं। वही उसको एस डी मौर्य की किताब में पढ़ेंगे, किसी और में पढ़ेंगे तो वहाँ उसको प्रेजेंट करने का तरीका अलग है, ठीक है। तो अब डिपेंड करता है एग्जाम एग्जामिनर किस किताब से बनाता है वो डिपेंड करता है, तो ये आप देखिएगा, राइट। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट है अपना सेटलमेंट के बाद में सोशियो कल्चरल Geography. छोटी यूनिट है, बहुत बड़ी यूनिट नहीं है, और अच्छे मतलब अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं जो सारे क्वेश्चन आते हैं। जैसे 2016 में 11 परसेंट आए थे, 2021 में 10 10 परसेंट आए थे। इस बार भी जो है 10 से 12 परसेंट ही आएंगे, क्योंकि यहाँ से रेशियो के अकॉर्डिंग तो 15 आने चाहिए, लेकिन 3-4 क्वेश्चन जो है वो बड़ी यूनिट में डालेंगे। जैसे इंडियन Geography हो गई, राजस्थान Geography हो गई, तो इंडियन Geography बहुत बड़ी है, तो वहाँ से 15 की जगह 20 का रेशियो कर देंगे और यहाँ से थोड़ा घटा देंगे, ठीक है। थोड़ा सा ऐसा सिस्टम यहाँ पर बन सकता है। सोशल स्ट्रक्चर क्या है, सोशल संरचना क्या है, तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, नोट्स में शानदार दिए हुए हैं, अच्छे से आप देखिएगा। सोशल प्रोसेस क्या है, सामाजिक प्रक्रम क्या है, कॉन्सेप्ट है पूरा, एक बार आप पढ़ लेंगे आराम से तैयार हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में जो है जनजातियां हैं, विश्व की जनजातियां हैं, कहाँ जनजाति कौन सी कहाँ पाई जाती है, किसी की खास विशेषता क्या है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लैंग्वेज है, इसमें एक थ्योरी भी, एक सिद्धांत भी है, ट्राइबल, एक, एक मैंने, मुझे याद नहीं आ रहा, एक सेकेंड, सिलेबस बाहर रह गया है। एक सिद्धांत है इसमें ट्राइबल थ्योरीज का, ठीक है, इवोल्यूशन ऑफ ट्राइबल थ्योरी ऐसा है, तो उसका कंटेंट कहीं नहीं है, उसको देख के घबराना मत। आज तक दोनों वैकेंसियों में क्वेश्चन भी नहीं पूछा गया, ना, ना तो ऑनलाइन कंटेंट है। मैंने सारी सोशियोलॉजी की जो बुकें आती है, ठीक है, हमारी पूरी लाइब्रेरी, कॉलेज और सोशियोलॉजी के professor से चर्चा कर ली कि आपके सामाजिक भूगोल का ये ट्राइबल, मतलब ट्राइबल की उत्पत्ति का सिद्धांत क्या है, ठीक है, वो पूरा देख लिया, लेकिन कहीं मिला नहीं, तो इसलिए घबराना नहीं है, बिल्कुल ही आराम से कवर हो जाएगा। रिलीजन से 100% फैक्चुअल क्वेश्चन पूछा जाएगा, करंट बेस भी पूछा जाएगा, और रिलीजन के प्रकार कौन सी क्या प्रकृति है, कौन सा किस में आता है, वो शानदार क्वेश्चन बनेगा। Concept of social cultural areas and cultural regions, ठीक है, ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ से 100% क्वेश्चन आएगा। कौन से कल्चरल रीजन की अंडरस्टैंडिंग वाला है पूरा, ठीक है, कि अगर मान लो आंग्ल अमेरिकन सांस्कृतिक प्रदेश है तो उसकी क्या विशेषता होगी, अपना एशियन कल्चरल रीजन है तो उसकी क्या विशेषता होगी, ऑटोमेटिक है, एक बार पढ़ने से सारा सिनेरियो क्लियर हो जाएगा, रटने की आवश्यकता नहीं है। अब किसने कितने भागों में डिवाइड किया, रसेन का क्या है, ठीक है, ब्रुक का क्या है, तो अलग अलग लोगों ने इसका प्रादेशिकरण किया, उस प्रादेशिकरण की जो संख्या है, डाटा है, वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो संख्या आपको ध्यान में रखनी है। कॉन्सेप्ट वाला एक दो बार पढ़ने के बाद दिक्कत नहीं आएगी। इसमें एक, एक क्वेश्चन, एक वो टॉपिक भी है, सोशल वेलबींग का टॉपिक है। सोशल वेलबींग का इतना बड़ा दायरा है कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जो जो इंडेक्स सोशल वेलबींग से रिलेटेड होते हैं, हंगर इंडेक्स है, खुशहाली इंडेक्स है, ठीक है, जेंडर गैप रिपोर्ट है, ये सारे मैंने नोट्स में डाल दिए हैं, ठीक है। जो मैं, मुझे लगता है कि इतना दायरा वो कवर कर सकता है, तो उसके सारे करंट अपडेट मैंने डाल दिए हैं। तो सोशल वेलबींग से क्वेश्चन कम ही आते हैं और आएंगे तो इसका इतना बड़ा दायरा है कि उसको हम पकड़ नहीं सकते कि इसका कि ये ये कंटेंट पढ़ लो, यहाँ से सीमित हो जाएगा। तो मैंने कोशिश की है मैक्सिमम देने की आपको, ठीक है। तो ये छोटी यूनिट है, हंड्रेड परसेंट मतलब पूरे जो क्वेश्चन आते हैं पूरे में से पूरे आप राइट कर सकते हो, ऐसी यूनिट है, ठीक है। ऐसे ही एक पॉलिटिकल Geography है, ये सेम ऐसी यूनिट है, इसमें पूरे से पूरे राइट किए जा सकते हैं। जियो पॉलिटिक्स हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, कॉन्सेप्ट भी है, फैक्ट भी है। फैक्ट आसानी से याद रह जाएगा, कॉन्सेप्ट को अच्छे से कवर करना है, और फैक्ट इतने बार पूछा गया है कि वो आराम से याद भी हो गया होगा। टेस्ट सीरीज के माध्यम से, PYQs के माध्यम से आप आसानी से कर लेंगे। उसके बाद में है मैकेंडर और स्पाइकमैन और जो है एटी महान की थ्योरी वगैरह है, इनको अच्छे से करिएगा। मैकेंडर से मुझे लगता है, स्पाइकमैन से मुझे लगता है कि एक बार कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है, एक बार थ्योरी क्लियर है, एक बार चीज़ें सारी शानदार क्लियर है, तो कॉन्सेप्चुअल है, बार बार पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है। रटाफिकेशन वाला बहुत ज़्यादा है नहीं, कुछ चार किताबें हैं, चार सिद्धांत जो भी वो अलग अलग एज में देता है, क्या क्या चीज़ें देता है, क्या पूरा मोटा कॉन्सेप्ट है, एक बार पढ़ने के बाद आराम से मुझे लगता है कि कवर कर सकते हो। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फैक्ट भी याद हो जाता है, कॉन्सेप्ट में कुछ गड़बड़ है तो फैक्ट भी जो है आसपास जो है डगमगा जाता है, तो इस पर पूरा फोकस करना है, ठीक है। तीनों स्पाइकमैन और मैक, मैकेंडर की थ्योरी, हटलैंड थ्योरी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है और मैंने बहुत शानदार आपको करवाई भी है। अगला जो है यहाँ पे थोड़ा मामला फंस जाता है, ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। Concept of nation, concept of state and concept of nation state, ठीक है। राष्ट्र राज्य और राष्ट्र राज्य की संकल्पना क्या है, ये पूरा कॉन्सेप्चुअल है, फैक्ट इसमें कुछ है नहीं। कॉन्सेप्ट इस प्रकार आता है कि अगर आपके क्लियर है कॉन्सेप्ट, क्योंकि किताबों में भी प्रॉपर है नहीं इसका, एच एम सक्सेना में ही पढ़ेंगे तो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है, पढ़ लेंगे सेटिस्फैक्शन हो जाएगा, पूरा हो गया, लेकिन क्लियरिटी माइंड में नहीं आएगी, यह फैक्ट है, ठीक है। तो इसमें कोशिश ये करना है कि जितना आप समझ सको कि नेशन की क्या विशेषता है, स्टेट की क्या विशेषता है, और नेशन स्टेट जब जुड़ जाते हैं तो वो क्या बन जाता है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट कोशिश करना है, कॉन्सेप्ट जितना क्लियर हो सके उतना बेस्ट है, ठीक है। और थोड़ा सा कुछ कुछ एग्जाम्पल इसके साथ में वो भी याद करना। बाउंड्रीज एंड फ्रंटियर फ्रंटियर्स, आराम से दोनों की अंतर याद कर लो और दोनों की कौन कौन सी सीमाएं का, सीमाओं का एग्जाम्पल है, सीमाओं के प्रकार है, वो अच्छे से याद कर लो। बहुत आसान टॉपिक है, गारंटी है, अच्छे से आप कर लेंगे तो गलत कोई क्वेश्चन नहीं होगा। ज्योग्राफी ऑफ फेडरलिज्म, संघवाद का भूगोल, ये भी कॉन्सेप्ट है, शानदार मैंने प्रयास किया है इसको देने का, ठीक है, आ, हो जाएगा अच्छे से, मेरे हिसाब से गलत नहीं होना चाहिए। डेवलपमेंट ऑफ इलेक्टोरल ज्योग्राफी, ठीक है, अब ये टॉपिक जो है नया है, ठीक है, इसका टॉपिक का दायरा बहुत बड़ा है, जितना दायरा है छोटा, मतलब एच एम सक्सेना में और जो किताब में हम पढ़ते हैं नॉर्मली, वो दायरा मैंने शानदार आपको दे दिया है, ठीक है। अगर इसमें कुछ नया इवोल्यूशन, कुछ नई चीज़ें आती है, वो वहाँ से क्वेश्चन बना देता है तो उसका कॉन्सेप्चुअल आएगा तो हो जाएगा, फैक्चुअल ऐसा कुछ नया आ जाता है तो जो है हम कुछ नहीं कर सकते। बाकी मुझे लगता है कि इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे सारे के सारे आप राइट कर सकते हो, छोटी यूनिट है, चौदह परसेंट आए थे, तेरह परसेंट आए थे, इस बार भी तेरह चौदह बारह तेरह का रेशियो रहना है, ठीक है। और बहुत महत्वपूर्ण है इन टॉपिक पर फोकस करना। इसके अलावा इंडियन ओशियन की राजनीति है, तो इंडियन ओशियन की जो राजनीति है, मतलब हिंद महासागर की राजनीति, तो हिंद महासागर की जो पॉलिटिक्स है, जियो पॉलिटिक्स है, उसका दायरा बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा दायरा है। तो उसको मैंने सीमित करने के लिए शानदार आपको नोट्स दे दिए, उसका ऐतिहासिक और सारी चीज़ें मैंने पर्सपेक्टिव सारे बता दिए। अभी करंट का जैसे मालदीव के साथ अभी मामला चल रहा है, ऐसी कुछ चीज़ें बनेगी वो मैं ज़रूर आपको दूंगा, ठीक है, वो आपको करंट अपडेट के रूप में मिल जाएगा, जरूर मैं आपको दूंगा इंडियन ओशन की क्या राजनीति हो सकती है, ठीक है।
भू राजनीति। इसके अलावा ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है, कोई भी कुछ भी छोड़ने लायक नहीं है। 18 क्वेश्चन पूछे गए थे 2021 में, 22 पूछे गए थे, इस बार भी 22, 23, 25 तक भी जा सकते हैं, क्योंकि इतना बड़ा दायरा, इतना बड़ा दायरा है, एग्जामिनर खुद कंफ्यूज रहता है कि मैं कौन सा छोड़ूं, कौन सा कहाँ से क्वेश्चन दूँ। तो इसमें कोई भी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ भी बिना मतलब अनइम्पोर्टेंट नहीं है, मतलब सारे जो है इंपॉर्टेंट ही है, सारा टॉपिक सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट तो है एनसीईआरटी, ठीक है। इसके अलावा जो है बहुत सारे आगे फैक्ट हैं, स्टार्टिंग वाले बहुत सारे कॉन्सेप्ट है, फिजियोग्राफी, क्लाइमेट वगैरह, मृदा, सोइल, वनस्पति, ये सारी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद में फैक्चुअल है जो रिसोर्सेज वगैरह हैं और आगे चीज़ें, तो कॉन्सेप्ट कम है, आगे वाली चीज़ें फैक्चुअल है, तो वो भी अच्छे से याद करना है। कोशिश करूँगा इसके जो भी नए अपडेट फैक्ट होंगे वो ज्योग्राफी विद Suraj Sir जो मेरा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आपको मिल जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगला भी जो है ये आपने पढ़ भी रखा है राजस्थान ज्योग्राफी। अगर सरकार की तरफ से कुछ नए डाटा कुछ अपडेट होता है तो वहाँ से जरूर क्वेश्चन पूछा जाएगा। चूंकि सरकार चेंज हो गई है तो मुझे लगता नहीं कि अभी जल्दी ही बड़ा डाटा वगैरह कुछ आएगा। तो इकोनॉमिक सर्वे जो नया आएगा उसमें कुछ चीज़ें होगी वो आपको मैं दे दूंगा, ठीक है। बाकी तो ये आपके ऊपर ही है, क्योंकि आप इसको तैयार कर चुके हैं राजस्थान ज्योग्राफी को अच्छे से, मेरे हिसाब से हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत है भी नहीं, होनी भी नहीं चाहिए, ठीक है। इसमें ये दिक्कत हो रही है, इसका मतलब बाकी में भी कहीं ना कहीं मामला गड़बड़ है। तो यहाँ पर ये अपनी सारी यूनिट पूरी कवर हो जाती है। अब बचती है अभ्यास, तो अभ्यास जो अपना टेस्ट सीरीज चल रहा है उसके माध्यम से आप प्रयास करते रहना, ठीक है। साथ में अच्छे से वहाँ से आपको कवर हो जाएगी। और मुझे लगता है कि जो जो क्वेश्चन मुझे लगता है कि बनना चाहिए, मतलब एज ए एग्जामिनर की थ्योरी से, और उसके थोड़ा सा एडवांस लेवल पर जाकर मैं इसमें क्वेश्चन देने की कोशिश करूंगा। थोड़े से टफ भी होंगे, थोड़े आसान भी होंगे, थोड़े मिश्रित भी होंगे। तो 21 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, वहाँ पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, ठीक है। बाकी अगर आप अपने लेवल पर भी प्रयास कर रहे हैं तो एज ए पढ़ते टाइम आपको अलर्ट रहना है, एक्टिव रहना है कि एग्जामिनर क्या सोच रहा है उसके दृष्टि के अनुसार सोचते हुए आपको काम करते हुए आ, मतलब चीज़ों को पकड़ते हुए, कंटेंट को पकड़ते हुए आगे बढ़ना है कि यहाँ से और क्या पूछ सकता है और कहाँ एग्जामिनर दिमाग लगा सकता है। ऐसी एनालिसिस की जो आपका माइंडसेट है वो आपको भी बनाना है ताकि एक्स्ट्रा एफर्ट लगा सके। जैसे कुछ चीज़ों में मैंने कहा ना कि यहाँ से सामान्य आएगा तो कोई भी कर लेगा, लेकिन और वो कहाँ घुमा सकता है वहाँ तक आपको पहुँचना है, राइट। तब जो है एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने का मजा आएगा। तो आप सभी को मेहनत करिए अच्छे से, समय जो है बहुत ज़्यादा भी नहीं है और समय बहुत कम भी नहीं है। तो इस प्रॉपर जो आपको पर्याप्त समय मिला, इस पर्याप्त समय का पर्याप्त यूटिलाइजेशन करना है, right. Thank you, good luck. मिलते हैं ऐसे ही कुछ और इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। ये सेशन पेपर टू का हुआ है, पेपर वन का भी ऐसा सेशन एक दो दिन बाद में मैं जरूर आपके लिए लेकर आऊँगा। Thank you.